Hello friend, welcome back to my channel. ध्यान देने योग्य घरेलू टिप्स, थोड़ा कीमती समय निकालकर जरूर सुने। नंबर एक, बादाम का तेल और आंवले का रस बराबर मात्रा में मिलाकर रात को सिर पर मालिश करने से सफेद बाल भी काले होने लगेंगे धीरे धीरे। नंबर दो, शरीर में विटामिन डी की कमी होने से रोग प्रतिरोधक क्षमता पर भी असर पड़ता है। ऐसे लोगों को जल्दी सर्दी, जुकाम और बुखार जैसे संक्रमण अपनी चपेट में ले लेते हैं। विटामिन डी की कमी होने पर जल्दी बीमार होने का खतरा होता है। नंबर तीन, तुलसी की पत्तियां डायरिया, पेट में मरोड़ आदि समस्याओं में आराम दिलाने में कारगर है। इसके लिए तुलसी की 10 पत्तियां और 1 ग्राम जीरा दोनों को पीसकर शहद में मिलाकर उसका सेवन करें, बहुत ही आराम मिलेगा। नंबर चार, सोने से पहले अपने रूम में कपूर जला लें। इसमें मौजूद तत्व वातावरण को शुद्ध करते हैं। नंबर पांच, नमक को हमेशा शीशे के बर्तन में दो लौंग डालकर ही रखें, इससे घर में बरकत आती है। नंबर छह, रात में सोने से पहले पानी पीकर सोएं। कभी भी झूठे मुंह या बिना पैर धोए नहीं सोना चाहिए। नंबर सात, प्याज पीसकर उसका रस कपड़े से छान लें, फिर उसे गर्म करके चार बूंद कान में डालें, कान दर्द खत्म हो जाएगा। गर्म बस इतना ही रखें जिससे कि वो सह सके। नंबर आठ, फ्रिज में रखा सामान एक बार ही निकालें, बार बार फ्रिज खोलने से उसमें रखा हुआ सामान खराब हो जाता है। नंबर नौ, जो मर्द सौंठ को महीन पीसकर बकरी के दूध, शुद्ध दूध में मिलाकर नाक से बार बार खींचते हैं, वह ताकतवर बनते हैं। नंबर दस, यदि बाथरूम से संबंधित कोई वास्तु दोष है तो कटोरी में क्रिस्टल नमक लेकर बाथरूम में ही किसी ऐसी जगह पर रख दें जहां पर किसी का हाथ ना जाए। इस बात का ख्याल रखें कि कुछ दिनों में कटोरी का नमक जरूर से बदल दें याद से। नंबर ग्यारह, गर्मी में आंवले का शरबत पीने से प्यास कम लगती है और लू से बचा जा सकता है। नंबर बारह, नीम की पत्तियों को पीसकर चेहरे पर लगाने से कील मुहासे, फुंसी की समस्याएं दूर होती हैं। नंबर तेरह, मुनक्का में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जिसकी वजह से यह मुंह की दुर्गंध को दूर करने में मदद करता है। इसे चबाने से मुंह की बदबू खत्म होने लगती है। नंबर चौदह, हमेशा उबले हुए दूध को जालीदार प्लेट से ढकें। अगर आप उसे स्टील की किसी प्लेट से ढक देते हैं तो ऐसा करने से दूध पर मोटी मलाई नहीं जम पाती है। दूध को ढकने के लिए हमेशा ऐसा बर्तन का उपयोग करें जिससे दूध में बनने वाली भाप आसानी से बाहर निकल सके, तभी दूध पर मोटी जाली बैठेगी। नंबर पंद्रह, अंजीर में मौजूद कोलोजेनिक एसिड शुगर लेवल को कम करने में मदद कर सकता है।
नंबर सोलह, जामुन के रस में सेंधा नमक मिलाकर दिन में दो तीन बार रोज पीने से पेशाब के रास्ते पथरी टूटकर बाहर निकल आती है। नंबर सत्रह, अगर जीभ और मुंह सूख रहा है तो नारियल के पानी में चंदन को पीस लें। इस घोल को रोगी को पिलाने से मुंह का सूखापन खत्म होता है और प्यास की कमी भी दूर होती है। नंबर अठारह, डायबिटीज के मरीजों को अनार का सेवन जरूर करना चाहिए। अनार के दाने में एंटी डायबिटिक होते हैं। अनार के अंदर मौजूद एंटीऑक्सीडेंट के चलते इसका सेवन डायबिटीज टू के खतरों को कम करता है। इसके नियमित सेवन से शरीर में ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में काफी मदद मिलती है। नंबर उन्नीस, सिरहाने पर पानी नहीं रखना चाहिए। इससे आपका चंद्र ग्रह कमजोर होता है और मानसिक परेशानियां झेलनी पड़ती है। नंबर बीस, जो मर्द कम पानी पीते हैं उन्हें शरीर में थकावट महसूस होने लगती है। नंबर इक्कीस, स्तनपान कराने वाली महिलाओं के लिए सौंफ बहुत फायदेमंद होती है। यह दूध उत्पादन को बढ़ाने में मदद कर सकती है। इसलिए कई घरेलू नुस्खों में अभी भी सौंफ का खूब इस्तेमाल किया जाता है। नंबर बाईस, खजूर में कैल्शियम और मैग्नीशियम होता है जो हड्डियों को मजबूत बनाता है। खजूर में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो त्वचा को स्वस्थ रखते हैं और उम्र बढ़ाने के लक्षणों को कम करते हैं। नंबर तेईस, टैनिंग दूर करने में आलू का रस बेहद फायदेमंद साबित होता है। इसके लिए आप आलू को कद्दूकस कर लें, इसका रस निकाल लें। इसमें ब्लीचिंग गुण होते हैं, इसको टैनिंग वाले हिस्सों पर लगा सकते हैं। वहीं अगर आप सब्जी बनाने के लिए आलू छील रहे हैं तो उसका छिलका भी रगड़ सकते हैं। इसके बाद अपने चेहरे को साफ पानी से धो लें। नंबर चौबीस, तुलसी तनाव रोधी गुणों से भरपूर एक प्राकृतिक जड़ी बूटी है। इसलिए जब कोई व्यक्ति तनावग्रस्त या चिंतित महसूस करता है तो एक कप तुलसी की चाय पीने से उसे तारोताजा होने में मदद मिल सकती है। नंबर पच्चीस, सफर के दौरान अगर उल्टी आती है तो लौंग का पाउडर और शक्कर का मिश्रण खाएं, फिर नींबू पानी पिएं, तुलसी की पत्तियां खाएं, इससे बेहद फायदा होगा। नंबर छब्बीस, सौंफ भारतीय किचन का एक महत्वपूर्ण मसाला है। इसमें ऐसी प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं जो पाचन में सुधार लगती है। सौंफ पाचन क्रिया को बेहतर बनाती है। यह गैस, अपच और पेट फूलना जैसी समस्याओं से राहत दिलाती है। नंबर सत्ताईस, ज्योतिषाचार्य के अनुसार जब आप चांदी का पैर में छल्ला या बिछिया पहनते हैं तो चांदी शुक्र ग्रह का कारक होता है। इसके साथ ही शनि और शुक्र आपस में मित्र होते हैं, इसलिए जब यह दोनों मिलते हैं तो राजयोग का निर्माण होता है। लड़की का पैर लक्ष्मी जी का भी प्रतीक होता है, इसलिए पैर में शनि शुक्र मिलकर राजयोग का निर्माण करते हैं।
इससे लक्ष्मी जी भी काफी प्रसन्न होती है, इसलिए चांदी का बिछिया औरतों को जरूर से पहनना चाहिए। नंबर 28, सुबह के समय रोज भजन चलाने चाहिए। भजन सुनने से आपका मन शांत रहेगा और आप खुशी का महसूस करेंगे। नंबर 29, किचन में मौजूद इलायची एक पॉपुलर मसाला है। इलायची ब्लोटिंग या इनडाइजेशन को कम करने में मददगार है। इसमें एक्टिव कंपाउंड होते हैं जो बैक्टीरिया से लड़ने में मदद करते हैं। इससे पाचन को बेहतर और वजन को कम करने में मदद मिलती है। नंबर 30, बेसन को हल्दी में मिलाकर पेस्ट बना लें। यह पेस्ट टैनिंग को साफ करने में मददगार साबित होता है। इस पेस्ट को अपने चेहरे पर 10 से 15 मिनट लगाकर छोड़ दें। इसके बाद चेहरे को पानी से धो लें, बहुत अंतर महसूस होगा। नंबर 31, अगर आपका बढ़ा हुआ पेट को अंदर करना चाहते हैं तो रात में 2 टुकड़ा गुड़ खाकर गर्म पानी पी लीजिए। गुड़ potassium, magnesium, vitamin B one, B six और विटामिन सी होते हैं जो एक्स्ट्रा कैलोरी बर्न करने में मदद करते हैं। नंबर 32, केले के डंठल को प्लास्टिक रैप या एल्युमिनियम फॉइल में लपेट कर रखें। इससे एलिथीन गैस का उत्पादन कम होगा और केले अधिक समय तक तरोताजा बने रहेंगे। नंबर 33, वजन कम करने के लिए आप रागी के आटे की रोटी का सेवन कर सकते हैं। इस आटे में फाइबर की मात्रा ज्यादा होती है जो पेट को लंबे समय तक भरा रखने में मदद करता है। बता दें कि जब आप फाइबर ज्यादा मात्रा में खाते हैं तो आप ओवर ईटिंग से बचते हैं, ज्यादा भूख नहीं लगती है और धीरे-धीरे आपका वजन कम करने में मदद मिल सकती है। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो के किसी भी टिप्स को आजमाने से पहले इससे संबंधित विशेषज्ञ से सलाह जरूर से ले लें। दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर दें, जिससे मेरी न्यू वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।